Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. देखिए फ्रेंड, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको JP University chapra स्नातक पार्ट वन परीक्षा सेशन 2020-23 एंड special परीक्षा 2021 परीक्षा आपका नज़दीक है, कैसे तैयारी करें। बहुत से छात्रों के मन में बहुत सारा सस्पेंस है कि क्या रविवार को भी एग्जाम होगा, क्योंकि जो जेपी यूनिवर्सिटी की तरफ से डेट शीट को जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम है रविवार को भी होगा। बहुत सारे छात्रों के मन में तरह तरह का सस्पेंस बना हुआ है। इस वीडियो के माध्यम से मैं एक एक करके सारा का सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व करने वाला हूं। तो आप सभी वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपका जो भी डाउट है, जो भी आपका प्रॉब्लम है, सभी का सभी क्लियर हो सके। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करेंगे। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली सारी अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि परीक्षा नज़दीक है, तैयारी कैसे करें। फ्रेंड, आप सभी को एक बात बताना चाहूँगा। आप सभी को मालूम होगा कि आपके एग्ज़ाम में पाँच क्वेश्चन का आंसर देना होता है। आपके जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पेपर मिलते हैं उसमें आपका दस क्वेश्चन दिया रहता है, जिसमें से आपको पाँच क्वेश्चन का आंसर देना होता है तथा प्रत्येक क्वेश्चन बीस नंबर का होता है, जो केवल थ्योरी वाला होगा। प्रैक्टिकल वाला का मैं बात नहीं कर रहा हूँ। प्रैक्टिकल वाला आपका जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपका पचहत्तर नंबर का थ्योरी का पेपर होता है, लेकिन जो भी सौ नंबर का आपका पेपर होता है उसमें आपका प्रत्येक क्वेश्चन बीस नंबर का होता है तथा आपको पाँच क्वेश्चन का आंसर देना होता है। फ्रेंड, बहुत सारे छात्रों के मन में ये सवाल होता है कि अगर मान लीजिए कि ये क्वेश्चन 20 नंबर का है तो कितने पेज में हम इसका आंसर देंगे। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि अगर मान लीजिए कि 20 नंबर का क्वेश्चन है तो कोशिश करें कम से कम पाँच से छः पेज में आपको आंसर देना ही पड़ेगा, तभी आपको नंबर अच्छा मिल पाएगा। फिर एक और बात आपको बताना चाहूँगा, बहुत सा छात्र क्या करते हैं कि बहुत छोटा-छोटा लिखते हैं, तो इस तरह से आपको नहीं लिखना है। मान लीजिए कि ये आपका जो पेज मिलता है इसमें आप लोग कोशिश करें कि छः से सात ही वर्ड लिखें और थोड़ा बड़ा बड़ा लिखें तो आपका पेज भी बढ़ेगा और जो कॉपी चेक करेगा उसको कॉपी चेक करने में आसानी भी होगी। तो फ्रेंड, इस तरह से आप लोग परीक्षा में लिखेंगे तो आपको अच्छा नंबर मिल पाएगा। चलिए फिर अगला पॉइंट को हम आप लोगों को क्लियर कर दें। बहुत सारे छात्र एक comment करते हैं कि सर मैं बीएससी से हूँ, यानी कि मैं मेरा जो भी ऑनर्स है साइंस ऑनर्स है, उसका तैयारी मैं कैसे करूं। फ्रेंड, आप सभी को एक बात बता दूं, साइंस कोई हल्का सा विषय नहीं होता है, साइंस बहुत हार्ड विषय है जिसमें आपको पढ़ना पड़ता है तभी आप लोग पास हो पाएंगे।
अब तो एग्ज़ाम नज़दीक है, आप लोग आखिर कैसे तैयारी करेंगे कि पास हो जाएंगे। फ्रेंड, एक बात बताना चाहूँगा, आप सभी लोग गेस पेपर को ले लिए होंगे, मुझे उम्मीद है। लेकिन एक और बात यहाँ पर आप सभी को जानना ज़रूरी है कि आपका जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है सेम टू सेम बहुत सारा क्वेश्चन है जो गेस पेपर में आपका नहीं होगा। अब आपके मन में ये सवाल फिर उठने लगेगा कि मान लीजिए सेम टू सेम क्वेश्चन नहीं है तो मैं लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा। फ्रेंड, यहाँ पर एक बात आपको ये जानना ज़रूरी है कि मान लीजिए आपका साइंस ऑनर्स है तो आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि पढ़ना पड़ेगा। अगर आप लोग पढ़े होंगे तो थोड़ा सा आप लोग इधर से उधर करके क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। इसलिए आप लोग अभी से भी कोशिश करें आपका जो गेस पेपर है उसको अच्छे तरीके से पढ़ें ताकि आप सभी अपने एग्जाम में लिख पाएँ। फ्रेंड, एक और बात यहाँ पर समझ लीजिए आप लोग कि मान लीजिए कि आपके एग्ज़ाम में अगर चोरी नहीं हो तो आप लोग कैसे लिखेंगे। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर बहुत से छात्र चोरी के भरोसे बैठे हैं, तो कृपया आप लोग चोरी के भरोसे न बैठें। परीक्षा में अब चोरी नहीं हो रही है, पहले वाला जो ज़माना था वो अब निकल चुका है। अब आप लोग जो भी पढ़ के जाएंगे वहीं आप लोग लिख पाएंगे, अन्यथा आप लोग नहीं लिख पाएंगे और आप सभी फेल या प्रमोटेड हो जाएंगे। ये तो एकदम फिक्स से समझिए कि अगर आप लोग नहीं लिखेंगे, नहीं पढ़ेंगे तो। फ्रेंड, यहाँ पर एक और बात आप सभी जान लीजिए कि अगर आप बीए के स्टूडेंट हैं और आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन चाहिए तो आप सभी हमारे व्हाट्सअप नंबर अस्सी आठ सौ बत्तीस अट्ठासी नौ सौ नौ पर व्हाट्सअप करके सिलेक्टेड क्वेश्चन को ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड, सिलेक्टेड क्वेश्चन के लिए आपको कुछ मिनिमम प्राइस देने पड़ेंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि कोई भी आदमी अगर मेहनत करता है तो उसका तो चार्ज बनता ही है बनता है, इसलिए आपको उसका कुछ मिनिमम चार्ज देना होगा, तभी आप लोग को उपलब्ध हो पाएगा। ये आते हैं अपने मेन पॉइंट पर कि क्या रविवार को भी एग्ज़ाम हो पाएगा, क्योंकि जो डेट शीट को जारी किया गया है उसमें ये बातें बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा रविवार को होगा। यहाँ पर आप सभी को समझना होगा कि अगर आपका जो डेट शीट जारी हो गया है उसी पर आपका एग्ज़ाम होगा, आपके मन में कोई सस्पेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि लगातार आपका सेशन पीछे जा रहा था। इसी को लेकर के विश्वविद्यालय लगातार बैक टू बैक आपका एग्ज़ाम ले रहा है, चाहे हो संडे चाहे हो मंडे, आपका हर दिन एग्ज़ाम होगा। जो डेट शीट जारी हो गया है उस पर हर हाल में आपका एग्ज़ाम होगा ही होगा, इसलिए आपको निश्चिंत होकर तैयारी करना होगा, मन लगाकर तैयारी करना होगा, तभी आप लोग पास हो पाएंगे। आपके कॉलेज में चोरी नहीं होगी। अब यूनिवर्सिटी में चोरी नहीं हो रही है तो चोरी के भरोसे आप सभी नहीं बैठे। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।